Hey guys, welcome back to another video. तो दोस्तों, बहुत दिनों से आप लोग बोल रहे थे कि एक नया पीसी Build बनाने के लिए मैंने आप लोगों को बोला था कि गाइस because नए C P Us and G P Us again launch हो सकते हैं सी ई एस में जनवरी में, तो इसीलिए मैं लास्ट दो से तीन हफ्ते मैंने कोई भी पीसी Build डिस्कस नहीं किया है आप लोगों के साथ। बट because सारे कार्ड्स आ चुके हैं टेबल पे एंड अगले पाँच छः महीने तक तो I don't think कुछ भी नया रिलीज होने वाला है। इंटेल ने कुछ नए सीपीयूज रिलीज किए हैं but they are not as interesting as the existing stock. तो गाइज हम लोग आज बनाएंगे एक एटी थाउजेंड का the full setup. This will be the fourth episode of this series and इससे पहले मैंने जितने भी पीसी Build डिस्कस किए हैं, एक है ट्वेंटी एट के का, एक है वन पॉइंट टू फाइव लाख का, एक है फिफ्टी थाउजेंड का। So you guys can go and check that out. उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो अगर तुम में से वो बिल्ड्स किसी को देखना है तो you guys can go and check it out. However आज हम लोग एक बनाएंगे एटी के का build and this is quite interesting because बहुत ही अच्छा बिल्ड है, बहुत ही अच्छे स्पेसिफिकेशंस हैं। एंड अगर तुम लोगों को जानना है कि क्या है इस बिल्ड में तो guys keep watching the video. And video से आया अगर तुम लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करो एंड क्लिक करो उस नोटिफिकेशन बेल पे, ताकि मेरा कोई भी वीडियो आए तो सबसे पहले तुम लोगों को पता चले। एंड साथ ही अगर तुम लोग मेरे से कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हो गाइस, मैं लाइव stream पे हूँ आजकल, mobile फोन से stream कर रहा हूँ, तो you guys can go and catch me up there. बात भी करेंगे, डिस्कशन भी करेंगे, गेम भी खेलेंगे। तो फिर मिलते हैं, stay tuned.
Press the bell icon on YouTube app and never miss any update from TechTubeLight.
जो लोग ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं, मैं हूं professor tech एंड मैं बनाता हूं P C hardware, gaming and tech ज्ञान रिलेटेड वीडियोस अपने चैनल टेक ट्यूबलाइट पे। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो एंड शेयर करो ताकि हम लोगों का कम्युनिटी और ज्यादा स्ट्रांग हो सके। तो गाइज अभी अभी हम लोगों ने अठारह सौ Subscribers क्रॉस किए हैं and I am very thankful to all of you. बहुत मजा आया आप लोगों के सपोर्ट के साथ एंड अगर आप लोग ऐसे ही सपोर्ट करते रहोगे तो मैं इस तरह से और अच्छे अच्छे वीडियोस आप लोगों के लिए लेके आता रहूंगा। तो गाइज आज का जो पीसी Build डिस्कशन है, अगर तुम लोगों को वीडियो कंटिन्यू नहीं करना है तो मिनिमाइज कर दो, पीछे बैकग्राउंड में बजता रहेगा। But the build discussion is quite interesting because इसमें हम एक बहुत ही नया पार्ट यूज करेंगे and the budget is the challenge, not the components. Okay, तो कंपोनेंट जो भी मैं दिखाऊंगा वो इंडिया में आपको कहीं पे भी डिलीवर हो जाएगा। अगर आप किसी छोटे शहर, बड़े शहर कहीं पे भी रहते हैं तो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है उस टाइप का। So guys the easiest way is to just go and build it out because अगले पांच से छह महीने कोई नया चीज कभी भी रिलीज नहीं होने वाला है। तो सबसे पहले बात करते हैं प्रोसेसर की। तो प्रोसेसर में अगेन हमने अपने भरोसेमंद Ryzen five sixteen hundred को चुना है because Ryzen five twenty six hundred इससे चार से पांच हजार रुपये महंगा है एंड बेनिफिट्स बहुत ज्यादा है नहीं, बहुत ही माइनर I P C upgrades मिलते हैं जो कि आप इसको ओवरक्लॉक करोगे तो आपको पता भी नहीं चलेगा। So Ryzen five sixteen hundred six core twelve thread C P U, काफी अच्छा प्रोसेसर है एंड काफी भरोसेमंद प्रोसेसर है एंड इस प्रोसेसर से आप Streaming, Gaming सब कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम आपको होगी नहीं। फिर बात करते हैं मदरबोर्ड की। तो मदरबोर्ड में गाइस मैंने चुना है गीगाबाइट का B four fifty M D S three H, जो कि M dot two slot, H D M I slot, D V D I slot, U S B three point one, D D R four supported micro A T X motherboard है एंड uh, It is available for seven thousand three hundred forty two rupees Amazon पे। सो आप इंडिया में कहीं पे भी ये इजीली मंगा सकते हैं। As per the chipset B three fifty Ryzen three thousand को भी सपोर्ट करेगा, तो फ्यूचर में अपग्रेड का बहुत ज्यादा ऑप्शन है। साथ ही इसके साथ जो हमको एम डॉट टू स्लॉट मिलेगा उसका भी हम यूज करेंगे अपने बिल्ड में। इसके अंदर हमको five plus two phase V R M मिलता है, तो अगर आप बहुत ज्यादा ओवरक्लॉक नहीं करोगे अपने सी पी यू को three point five three point six तक तो ये इजीली खींच ही देगा। इसके स्टॉक कूलर पे आपको कोई मेहनत नहीं करनी है। फिर हम लोग बात करते हैं गाइज रैम की। तो रैम जो मेरे वीडियो में मैं जो भी प्रोडक्ट दिखाता हूँ गाइज वो फटाफट खत्म हो जाता है because people generally buy and वो इतने अच्छे डील्स होते हैं। सो, पिछली बार मैंने ए डाटा का रैम आप लोगों को सजेस्ट किया था एंड राइट now उसके प्राइसेस अगेन फिर से बढ़ गए हैं because जो उसका स्टॉक था वो I think खत्म हो गया होगा। हाउएवर कॉर्सेयर की Vengeance L P X eight G B D D R four three thousand megahertz की रैम अवेलेबल है अमेजॉन पे five thousand and forty nine rupees में। इसकी जो सी एल टाइमिंग्स है वो है fifteen seventeen seventeen seventeen. So आप देख सकते हो काफी अच्छा डाई है। ये D D R four RAM इस प्राइस रेंज में और कहीं अवेलेबल है नहीं। So this is one of the better deals to go for. साथ ही इसके साथ दस साल की वारंटी आती है एंड ये बहुत ही बढ़िया तरीके से आपको जो सेटअप है उस पर काम करेगा। अगर फ्यूचर में अपग्रेड करना हो तो एक और सेम रैम स्टिक यूज करके आप सिक्सटीन जी बी या थर्टी टू जी बी तक लेके जा सकते हो। फिर हम लोग बात करते हैं इस सिस्टम के जान की, जो है हमारा नया R T X twenty sixty graphics card. And मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि आप एनवीडिया के ऑफिशियल वेबसाइट से खरीदो जब भी पंद्रह तारीख को ये लॉन्च होगा, सो that because ये आपको फ्री शिपिंग देते हैं एंड थर्टी वन थाउजेंड के ऑल इंक्लूसिव प्राइस पे ये आपको मिलता है, which is really amazing because इससे पहले इस लेवल का परफॉर्मेंस आपको सेवेंटी टी आई से मिलता है, जो कि अभी भी इंडिया में थर्टी नाइन फोर्टी थाउजेंड के आसपास के प्राइस पॉइंट पे मिलता है। साथ ही इसके साथ आपको इस ग्राफिक्स कार्ड के अंदर आर टी कोर्स मिलते हैं, टेंसर कोर्स मिलते हैं and D L S S type की चीजें आप यूज कर सकते हो। एंड the final जो एक प्रॉब्लम थी एनवीडिया के साथ वो ये था कि उसका जो अडेप्टिव सिंक टेक्नोलॉजी है जी सिंक, वो बहुत महंगा आता था, मॉनिटर्स बहुत महंगे आते थे। सो uh, अभी इन्होंने बताया है कि जी सिंक भी अब फ्री सिंक मॉनिटर्स या अडेप्टिव सिंक सपोर्टेड मॉनिटर्स में आप जीफोर्स जीपीयूज का यूज कर सकते हैं and that is why I will now definitely going to recommend you this. अब आपके मॉनिटर के साथ will it work और not work ये तो uh, समय के साथ ही आपको पता चलेगा। However what we can suggest is the future is bright and Nvidia जब अडेप्टिव सिंक को सपोर्ट करेगा तो it will definitely give us a better gaming performance. साथ ही इसमें आप आर टी एक्स के गेम्स भी एंजॉय कर सकते हैं if that is something you like. And finally इसका जो बेंचमार्क्स है वो हम लोग एंड में जस्ट uh, बात करेंगे। एंड इकतीस हजार में इससे पहले इस रेंज का कोई ग्राफिक्स कार्ड नहीं था, तो इस रेंज में यानी थर्टी से थर्टी फाइव थाउजेंड की रेंज में R T X twenty sixty will be the card to go for, जो आपको टू के पे फोर के पे गेमिंग करा सकता है विदाउट एनी इश्यूज। फिर हम लोग बात करते हैं अपने एस एस डी की, तो हम लोग यूज करेंगे वेस्टर्न डिजिटल की one twenty G B internal S S D, जो कि टू थाउजेंड रुपीज़ के आसपास अवेलेबल है अमेजोन पे। फिर हम लोग बात करते हैं एच डी डी की, तो स्टैंडर्ड हम लोगों का Seagate Barracuda one T B desktop internal H D D use करेंगे, three thousand seventy five rupees में अवेलेबल है। फिर हम लोग बात करते हैं uh, इसके पी एस यू की एंड कैबिनेट की। तो गाइज ये कॉम्बो जो है ये काफी अच्छा है। कॉर्सेयर का Spec O five with V S six fifty P S U, ये आपके G P U, C P U and पूरे सिस्टम को बहुत अच्छी तरीके से मेंटेन करेगा, आपको बहुत ही क्लीन पावर देगा ये, because Corsair is a very respected brand and the cabinet looks very classic. Uh, मुझे बहुत पसंद है ये कैबिनेट। एक रेड फैन है, साथ ही आप आर जी बी फैंस बाद में ऐड कर सकते हो, totally up to you. However Corsair Spec zero five and V S six fifty P S U is a very nice combo. फिर हम लोग बात करते हैं कीबोर्ड एंड माउस की, तो अगेन कूलर मास्टर का Devastator Gaming three keyboard and mouse combo, this is quite nice and you guys can definitely go and check it out. However कुछ सेल्स अगर होंगे तो आपको थोड़ा ये कम में मिल जाएगा, so you can wait for that. Now अब इस सिस्टम में सबसे जो प्रॉब्लमेटिक बात है वो ये है कि आपका सिस्टम बहुत पावरफुल है, ये इजीली आपको टू के पे गेमिंग करा देगा more than hundred F P S पे। बट the problem is कि मॉनिटर्स जो हैं, अगर आप टू के मॉनिटर्स या फोर के मॉनिटर्स लेते हैं तो वो थोड़े महंगे हैं। The cheapest two K monitor which is available is for twenty one thousand rupees Acer का, एंड फोर के मॉनिटर जो है uh, वो आपको तेईस हजार के आसपास में मिल जाता है। So that is why I am not suggesting you guys कि आप you go for that, because वो काफी महंगा हो जाता है। अगर आपका बजट एक लाख के आसपास है तो then it makes sense कि आप एक टू के मॉनिटर या हाई रिफ्रेश रेट मॉनिटर खरीदें। तो गाइस मॉनिटर में हम लोग चुनेंगे एल जी का twenty two inch L C D monitor, जो कि टेन एटी पी रेजोल्यूशन पे आपको V G H D M I and D V D I along with headphone ports का सपोर्ट आपको देगा। Now I would have gone for a G-Sync monitor, but because Nvidia अब जो है वो फ्री सिंक सपोर्ट कर रहा है या अडेप्टिव सिंक सपोर्ट कर रहा है, तो मोर और लेस हो सकता है ये जो फ्री सिंक मॉनिटर है ये करे या नहीं करे, it totally depends. Future में हमको जब, अगर आप में से किसी ने खरीदा है तो अब या आपके पास ये मॉनिटर है तो प्लीज चेक करके बताइए। However this is a very nice monitor and बाईस इंच का बहुत बड़ा स्क्रीन रहता है, नियर बेजललेस आपको स्क्रीन मिलता है। बट the खास बात फ्री सिंक, एंड अगर फ्री सिंक या अडेप्टिव सिंक अगर हम कहें एंड ये काम कर जाए एनवीडिया वाले R T X twenty sixty G P U के साथ, तो this will be one of the best setups to go for, because ये आपको बिल्कुल smooth and tear free gaming कराएगा with a budget of only eighty thousand, which is quite nice. So guys total जो कंपोनेंट्स हैं उन सबके अमेजॉन एफिलिएट लिंक्स आपको नीचे लिंक में डिस्क्रिप्शन में दिख जाएंगे। अगर आप उस उन लिंक्स का यूज करके खरीदोगे ये सारा प्रोडक्ट तो उसमें से चैनल को थोड़ी हेल्प हो जाएगी। हाउएवर जीफोर्स का जो कार्ड है वो एनवीडिया के वेबसाइट से है, तो उसका एक नीचे लिंक दिया गया है। अगर तुम लोगों में से कोई भी किसी डाउट में है तो definitely throw a question in the comment section. तो गाइस I hope तुम लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। ये सब तो हो गया हम लोगों का बिल्ड की बात। अब बात करते हैं कि किस तरीके का हम लोगों को इसके अंदर परफॉर्मेंस मिलेगा। तो उसके लिए guys what you need to do is, अभी आपके ऊपर एक लिंक आ रहा होगा, उस लिंक को क्लिक करो। वहां पे मैंने R T X twenty sixty के परफॉर्मेंस को बहुत अच्छे से डिस्कस किया है एंड इसी तरह का परफॉर्मेंस आपको इस सेटअप पे मिलेगा।
The future upgrade में हो सकता है आप रैम को सोलह जी बी कर लोगे तो बढ़िया रहेगा, एस एस डीज अपने बढ़ा सकते हैं, आप अपने मॉनिटर को अपग्रेड कर सकते हैं एंड फ्यूचर में अपने राइजन फाइव सिक्सटीन हंड्रेड को भी अपग्रेड करके राइजन थ्री थाउजेंड सीरीज अगर फ्यूचर में खरीदना चाहें तो खरीद सकते हैं। But I am not quite sure कि you will go for that, because ये पीसी जो है ये अगले तीन से चार साल आपको विदाउट एनी इश्यूज गेमिंग कराएगा एंड आर टी एक्स games भी uh, खेलने को मिलेगा। एंड अगर आप लोग वो खरीदते हो एनवीडिया की वेबसाइट से तो आपको एंथम या बैटलफील्ड फाइव में से कोई एक गेम फ्री मिलेगा। सो I suggest कि आप battlefield five low because it's तीन साढ़े तीन हजार का गेम एंड इसके अंदर आप रे ट्रेसिंग का भी मजा ले सकते हो। वो किस लेवल पे ले सकते हो that is a different issue, however ray tracing का मजा तो आप ले ही सकते हो। तो guys that's all for this video. अगर तुम लोगों को कंपोनेंट्स पसंद आए हैं, अगर तुम लोगों को लगता है कि this video makes sense तो बताओ मुझे नीचे कॉमेंट्स में एंड इस वीडियो को एक लाइक they दो। इसके अलावा शेयर, सब्सक्राइब, फेसबुक, ट्विटर वगैरह वगैरह आप लोग जानते हो। फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। Stay awesome, stay safe, stay sexy, peace out.